Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि cement consumption आप कैसे निकालेंगे RA Bill के अकॉर्डिंग, ठीक है, और जो कि एकदम इजी तरीके से एक नया तरीका लेके आए हैं जहां से आप निकाल सकते हैं। जैसे कि RA Bill हमारा बना जिसमें पाइल वर्क हमने किया, फर्स्ट बिल हम RA Bill बनाए हैं अपना, ठीक है, जिसमें पाइल का काम हमने किया है फिफ्टी एम क्यू, ठीक है, ब्रिक वर्क किया है thirty five M Q, P C C किया है फिफ्टी एम क्यू और आर सी सी किया है ट्वेंटी एम क्यू, plaster किया है दो सौ एम क्यू, ठीक है। तो इस टाइप का हमने काम किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके फॉर्मेट के बारे में पहले डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि ऊपर वाले फॉर्मेट में हमने लिखा RA Bill number one और डेट यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। Serial number, item number, description, unit, consumed quantity of item, rate of consumption per unit K G, quantity of consumption of cement metric ton, ठीक है। सीरियल नंबर हमने डाल दिया और आइटम नंबर जो है हमने बस समझाने के लिए आपको एक दो तीन चार पाँच डाल दिया। आपके बी ओ क्यू में आइटम नंबर होगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में भी केवल पाइल नहीं होगा, काफ़ी लंबा डिस्क्रिप्शन होगा जिसे कॉपी करके आप पेस्ट कर सकते हैं। हमने समझाने के लिए बस इतना लिख दिया है। यूनिट जैसा कि आपको पता है पाइल का एम क्यू में होता है, ब्रिक वर्क का एम क्यू में, P C C M Q में, R C C M Q में और plaster स्क्वायर मीटर में, ठीक है। तो कंज्यूम्ड क्वांटिटी ऑफ आइटम मतलब कितना जो भी आइटम है वो कितना कंज्यूम हुआ इस बिल में, this bill में, क्योंकि पहला बिल है तो लास्ट बिल में कुछ नहीं रहेगा, जीरो रहेगा। और this bill में पचास एम क्यू पाइल हुआ, ब्रिक वर्क, इसी तरह से सारा क्वांटिटी हमने लिख दिया, ठीक है। और अप टू डेट क्या होता है, this bill plus last bill दोनों ऐड करके अप टू डेट बिल होता है। तो यहाँ पे लास्ट बिल मतलब नंबर एक बिल से, आर ए नंबर एक से पहले कोई बिल नहीं है तो सेम जो this bill होगा वही अप टू डेट बिल हो जाएगा। और जब R A number two bill बनेगा तो ये अप टू डेट बिल जो होगा लास्ट बिल में ये आ जाएगा फिफ्टी और this bill में जो काम होगा सेकेंड बिल में वो दोनों ऐड होके अप टू डेट हो जाएगा, ठीक है। तो इतना समझ में आया आपको। इसके बाद बात करते हैं rate of consumption per unit in K G. तो पाइल जो है एम थर्टी फाइव का है, जिसका डिजाइन मिक्स के अनुसार सीमेंट चार सौ इकतीस के जी पर एम क्यू है, brick work ninety five K G per M Q है, क्योंकि वन रेशियो फोर का मोटर लगा रहे हैं हम, ठीक है। पी सी सी तीन सौ बीस के जी है क्योंकि एम फिफ्टीन की पी सी सी हम कर रहे हैं। पर एम क्यू का ये सब रेट ऑफ कंजम्पशन है, ठीक है। तीन सौ बयासी के जी जो आर सी सी है वो है एम ट्वेंटी फाइव का, ठीक है। और plaster में three point six K G per M Q per square metre हम ये काम कर रहे हैं, ठीक है। ये सब तो रेट ऑफ कंजम्पशन हो गया जो कि हमने कैलकुलेशन करके निकाला, इसका एक एक करके भी निकाल के हम आपको दिखा सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है quantity of consumption of cement जो कि अप टू डेट है।
टिल लास्ट बिल है, इन दिस बिल है, ठीक है। तो सेम सेम वही है, लास्ट बिल इसलिए नहीं है क्योंकि नंबर एक बिल बन रहा है, ठीक है, एक नंबर बिल बन रहा है। तो दिस बिल से हम जो भी करेंगे काम करेंगे। तो दिस बिल पर हमने क्लिक किया तो एक फार्मूला लगा हुआ है equal to bracket G five into H five upon one thousand, ठीक है। इसका मतलब हम समझाते हैं, जी फाइव मतलब जी वाले कॉलम में आप देखिए और फाइव वाले रो को देखिए, तो ठीक ठीक है। तो पाइल का एक क्वांटिटी हमने फिफ्टी उठा लिया और उसका मल्टीप्लाई कर दिया इसके यूनिट रेट ऑफ कंजम्पशन से, मतलब पचास एम क्यू चार सौ इकतीस के जी के हिसाब से हमने जब किया तो इसलिए हमने मल्टीप्लाई किया इसको G five into H five, तो वो किसमें आएगा, वो आएगा आपका के जी में। और फिर हमने डिवाइड कर दिया वन थाउजेंड से, तो आ गया मीट्रिक टन में, twenty one point five five metric ton आ गया, ठीक है। चलिए एक बार करके दिखाते हैं। यहाँ पे हमने इक्वल टू का फार्मूला लगाया, ठीक है। इसके बाद हमने पाइल की क्वांटिटी ली, ठीक है, फिर इंटू किया और चार सौ इकतीस के जी, मतलब एक एम क्यू में चार सौ इकतीस के जी है तो पचास एम क्यू में चार सौ इकतीस के जी से गुणा करेंगे, ठीक है। तो आ जाएगा इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास क्या आया के जी। अब इसको मीट्रिक टन में बदलने के लिए इसे हमें रखना होगा ब्रैकेट में, जो कि हमने रखा ब्रैकेट में, और आप लिख करके अपान करके वन थाउजेंड से इसको डिवाइड कर दिया तो आ गया twenty one point five five metric ton, ठीक है। अब सपोज ये सब आपका कुछ भी नहीं है, डिलीट है, ठीक है, ये भी कुछ भी नहीं है, सारा कुछ यहाँ से सब, एक मिनट हम डिलीट करते हैं इतना, ठीक है, इतना हमने डिलीट कर दिया। अब अप टू डेट कैसे आया, इक्वल टू करके दिस बिल को हमने कॉपी कर लिया, ठीक है। और इसके बाद ये जो फार्मूला अप्लाई किया है, बस इसको यहाँ से प्लस जब बन रहा है इसको ड्रैग कर दीजिए नीचे तक, ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट करके आ जाएगा, ठीक है। इसको भी ड्रैग कर दीजिए, सेम आ जाएगा, या फिर कॉपी करके सबको हाईलाइट करके पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। ठीक हो गया। इसे भी प्लस को ड्रैग करके आप कर सकते हैं, ठीक, इतना आ गया। अब इससे क्या हुआ, इतना करने के बाद अब हमें क्या करना है, total quantity of cement consumption निकालना है। टोटल क्वांटिटी सम और ये सबको ऐड कर देंगे, ठीक है। ये सबको ऐड करने के बाद इंटर कर देंगे तो आ जाएगा forty nine point two three five, सब कुछ आ गया। अब इसके बाद total quantity of cement consumption bag, अभी नौ सौ चौरासी बैग कैसे आया, वो उसका फार्मूला हमने लगाया है। उसका फार्मूला एक बार हम लगा के आपको दिखा देते हैं। दिस बिल में इक्वल टू इतना metric ton into one thousand, ठीक है। ये आ गया आपका, ब्रैकेट में हम बंद कर लेते हैं इसको। इतना मीट्रिक टन पहले केजी में आया, उसके बाद डिवाइड कर देते हैं फिफ्टी से, तो नौ सौ चौरासी पॉइंट सेवन बैग आ गया, ठीक है। अब हमें देखना है कि हमारा बैलेंस क्वांटिटी क्या बच रहा है कंजम्पशन में, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होगा, सीट वन में हम जाएंगे, 1560 बैग टोटल आया है, ठीक है। अब इसमें क्या है, detail of cement receipt statement, हमें एक रिसिप्ट स्टेटमेंट निकालना होगा जिस जिस डेट में जितना सीमेंट आया। तो हमारा 31 में आया, 2 में आया, 12, 20, 21, 25, 4, इस सब डेट में सीमेंट आया है, जो कि 150, 320 बैग ऐसे करके आया है। ये क्वांटिटी आप बैग में हो जाएगा, इनवॉइस नंबर उसमें जो होता है नोट कर लीजिए। अब कम्युनिटी क्वांटिटी ये होता है जिस डेट में जितना सीमेंट आया उतना लिख दीजिए, ठीक है। इसके बाद जो भी सीमेंट आएगा वो सेकेंड रोड में इसके साथ ऐड होते जाएगा। जैसे 150 है, यहाँ पे पहले डेट में आया, दूसरे डेट में 320 आया, तो ये दोनों जुड़ के कितना होगा 470, यहाँ पे 470 हो गया। फिर 320 आया तो ये और ये ऐड करके 790 होगा। तो इस तरह से करते हुए 1560 क्यूमुलेटिव क्वांटिटी आ गया और यहाँ पे जब हमने ऐड किया तो वो भी सेम आया, ठीक है। तो अब करना ये होगा, इस 1560 में इस बिल में जितना काम हुआ जितने बैग का उसको माइनस कर देंगे तो सिमिलर, सिमिलर आ जाएगा कितना बैलेंस बचा। तो चलिए निकाल लेते हैं, इक्वल टू 1560 माइनस सी टू में जाके दिस बिल पे क्लिक करेंगे, इंटर करेंगे, यानी 575 बैग बैलेंस बचा। तो यहाँ पे हम 575 बैग लिख देंगे और इंटर मार के इसको बोल्ड कर देंगे, ठीक है। I think आपको ये सारा वीडियो क्लियरली समझ में आया होगा और इस फॉर्मेट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहाँ से आप डाउनलोड करके सीख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।